अस्लामलेकूम, हवाज आईं, केसे हैं आप सब, ठीक हैं, अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूं, बहुत ही शुकर है, बेसाफ शुकर है अल्लाह का, आज की वीडियो है जी बाइक की उपर मैंने पिछली वीडियो में भी आपको बताया था कि मैं एक बाइक की उपर वीडियो बनाने ज़ा रहा हूं जिसमें मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अपने बाइक को आप कैसे सेफ रख सकते हैं चाबी के लियाज से भी और पेट्रोल के लियाज से भी प्रूफ से मैं आपको बताऊंगा प्रूफ दिखाऊंगा प्रॉपरली ये नहीं कि बस आपको बता दिया और वीडियो शिडियो बना दिया नहीं आपको बकाईदा में प्रूफ के साथ दिखाऊंगा कि कुई इसको नहीं चला सकता ओके सो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ हाँ जी गाइस तो आपने करना ये है कि कोई बड़ी फंकारी नहीं है कोई बहुत बड़ा प्रजेक्ट नहीं है चोटा सा प्रजेक्ट है आपके अपने आद कर आप अपने घर में बैड़ कर दस मिट लगने है आपने कर लेना है करना क्या है कि कुछ खास नहीं है ना ही मैंने इसमें कुछ स्क्योटी बगरा लगाई है ना इसमें कोई एक्स्ट्रा अतार कुछ भी है सिम्पल वही बाइक है जो कमपनी आपको हम देती है जो लेकर आते है प्रचेज करते है और लाथे यह वही चीज कि करना है इसमें बड़ना कर, चोटा सा wod वह इसमें अबहुत को बताता हूं अबने करना क्या है कि सबसे पहले कि वैक को हमने किया start start हो गया आपने देखा है मैंने यह switch on किया इसी kick से मैंने इसको start किया अभी मैं इसको दूँँगा accelerator oh my God इसका तो race ही काम नहीं कर रहा यही पन का रही है यही पन का रही है क्योंकि जो इसका मैंने accelerator है न इस side पे लगया हुआ है एक सेकंड यह देख सकते हैं हाँ जी गाइस आपका जो दोस्त है वो 24 हावर्स परशान रहेगा कि आज मेरे दोस्त ने मेरे साथ क्या फिल्म डाली है इसने क्या ऐसा सीन कर दिया है कि अब मैं इसकी मुर्सेकल से लचार रहूँगा अब मैं जब मांगूँगा तो मैं शर्मिन्दा हूँगा अब ही जब आपके दोस्त को भी यह फंकारी पता चलीगी न कि मेरे दोस्त ने एकसलेटर इस साइड पे लगाया हुए तो वो चलाना तो दूर आपसे मांगने का भी नहीं सोचेगा और इससे क्या होगा इसका फाइदा यह होगा कि आपका बाइक सेफ रहेगा पेट्रोल बचा रहेगा आजकल का दोर बड़ा खतरनाक है पेट्रोल बहुत महेंग है सबसे बड़ी बचा थी वो है कि पेट्रोल बाच जाए अभी मैंने एकसलेटर इसका इस तरफ लगा दिया और इधर भी यह पीछे नहीं आगी की तरफ काम करता है इधर तो यह पीछे की तरफ काम करता है ना इस सेट यह आगी की तरफ काम करेगा और मज़िक एक और बार कलच भी इसी तरफ है अभी जो चलाने वाला होगा वो स्टार्ट भी कर लेगा गेर में भी डाल लेगा लेकिन ब्रेक उसकी शर्तिया दिवार में या किसी गाड़ी में लगी गी इसलिए वो आप से मांगे गा ही नहीं और दूसरी बात आप भी कोशिश करें कि यह काम करके किसी को मत दें यह बहुत डेंजरस भी है आप अगर खुद भी करें तो पहले उसको थोड़ा प्रैक्टिस करें क्योंकि मेरा मांइड ऐसा था कि मैं ऐसे कामों में थोड़ा तेज रहता हूँ मेरी कोशिश होती है कि मैं हर बंदे से कुछ नए काम करूँ मलाव अगर किसी ने कुछ काम किया नहीं तो मेरा ji होता है कि मैं उसके मुटबाधे कुछ और अच्छा काम करूं ठीक है तो आप ने गाइज ये करना है कि आप अपनी सेफली के लिए जब भी अगर आप ये करें मेरी वीडियो आपको पसंद आती है ये ट्रिक आपको पसंद आती है अच्छी लगती है तो अगर आप ये काम करते हैं तो खुदारा पहले खुद इसको थोड़ा प्र तो इसको साफ साफ बताएं भाई ये चीज़ है आप नहीं चला सकते है तो मैं आपको नहीं दे रहा ऐसे आप अगर उसको इंकार कर दोगे तो हो सकता है वो नराज हो जाए यार कैसा दोस्त है बाइक नहीं दे रहा ये कैसा यार ये एक बाइक नहीं दे रहा अब उनको तो नहीं पड़ता बैसमें पेटरॉल भी डलता है, इसमें ओईल भी डलता है, इसके टैल भी गिसते हैं, लोग तो इस चीज का इसास नहीं करते हैं, वो बस कहते हैं भाइक ले जाएंगे, क्या है यार फिचास सो का पेटरोल डलबा लेंगे ओ भाई इसमें फिचास सो का ना इतना कुछ पेटरोल आता है बस वो लगाते हैं और निकाल लेते हैं सो अगर आपने ये चीज़ करनी है खुद पहले प्रैक्टिस करें ठीक है अपने लिए फुद को पहले इसको सेज़ बनाएं और ये चोरी वाला भी खाता है इसमें नहीं है हंडरेट वैसे एटी परसंट यही चास होते है कि आप कहीं भी खड़ा करके चले जाएं ये चोरी इतनी असानी से नहीं होगा चोर यहां तो इसको कंदों पर उठा के लेके जाएं या गाड़ी में डाल के लेके जाएं चला के वो नहीं लेके जा सकता है जैसे कर भी हम वीडियो देखते हैं वो आते हैं ऐसे लाग तोड़ते हैं ऐसे डिरेट करते हैं और ले जाते हैं वो सीन इदर नहीं है भाई चोर इदर से बैठेगा इदर से उतर जाएगा आप अगर मेरे चैनल पर न्यूँ है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें इन्शाला मैं आप लोगों के लिए बहुत अच्छी अच्छी मज़े मज़े की मीची मीची वीडियो बनाओंगा